Hello guys, good evening. Crypto, मेरे क्रिप्टो मेंबर्स, हेलो, कैसे हो आप लोग? बहुत दिन से आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बनाया uh, क्योंकि मार्केट में कुछ सब्सटेंशियल दिख नहीं रहा था। अभी मैं सोच रहा हूँ वापस हम लोग क्रिप्टो का जैसे पहले करते थे वैसे स्टार्ट करेंगे। डोंट वरी, मैं वेट कर रहा था ये अपॉर्चुनिटी का। मैं चाहता नहीं था कि आप लोग फालतू के ट्रेड्स में पैसा वेस्ट करो। जैसे मैंने आपको बोला है कि ये वाले रन में आपको सेल करना है। होप कि आप लोगों ने मेरा एडवाइस लिया होगा। नहीं लिया है तो ये वीडियो में मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि आ, हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि एक वेव ख़त्म होने को आ रहा है, तो पोटेंशियल है कि यहाँ से मार्केट थोड़े से चेंजेस होंगे। मैं डिटेल्स इतना बताऊँगा नहीं, वो सब क्रिप्टो का जो स्पेसिफिक क्रिप्टो स्पेसिफिक एक कोर्स आएगा हमारा, उसमें मैं आपको डिटेल्स दूंगा। बट आई थिंक अभी से हम लोग जो डेली क्रिप्टो स्ट्रीम करते थे, जैसे वीडियोस में अपलोड करता था, वो करना चालू कर देंगे। शेड्यूल हम लोग सेम रखेंगे। आई थिंक मंडे को मैं वीकली एनालिसिस का एक वीडियो डालूंगा। वेडनेसडे को हम लोग जो वीक में न्यूज़ और इवेंट्स होते हैं क्रिप्टो के, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें आपको जानना, वो सब कवर कर लेंगे। एंड आई थिंक वीक में एक बार हम लोग बिटकॉइन, एथेरियम एंड मैक्रो का एनालिसिस देख लेंगे, क्योंकि स्ट्रीम का मेरे पास ज़्यादा टाइम होता नहीं है बिकॉज ऑफ uh, जो भी कोर्स का रिकॉर्डिंग चल रहा है उसके वजह से। तो मैं सोचा कि आप लोगों को अपडेट कर देता हूँ, क्योंकि हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे आ रहे हैं, ठीक है। तो चलो बिटकॉइन चार्ट से शुरू करते हैं। uh, जो भी ये वीडियो पहली बार देख रहा है, रिमेंबर मैं लॉग चार्ट यूज़ कर रहा हूँ एंड uh, ये स्पॉट इन्वेस्टिंग का चार्ट है, परपेचुअल का है, बट मैं बाइनेंस यूज़ कर रहा हूँ। आप अगर स्पॉट इन्वेस्टिंग करते हो तो आप खाली BTCUSDT का चार्ट यूज़ करना, पर्प का चार्ट यूज़ मत करना। मैं आपको दिखा देता हूँ वाटरमार्क में, यू कैन सी कि ये परपेचुअल फ्यूचर्स इधर लिखा है, तो ये फ्यूचर्स का चार्ट हो गया। बट अगर आपको स्पॉट का देखना है तो आप फिर वो कर सकते हो, BTCUSDT का चार्ट ले सकते हो, ठीक है। तो चलो हम लोग इंपॉर्टेंट लाइन से शुरू करते हैं गाइस। देखो ऊपर से एक लाइन आ रही है एंड यहाँ पे हमें एक सिग्निफिकेंट रेजिस्टेंस दिख रहा है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें पता है जो हमें क्लियरली चार्ट में दिख रहा है। इसमें I think there is no doubt, किसी को कुछ होना नहीं चाहिए कि कैसे बनाया क्या बनाया। It is quite easy to forecast कि कहाँ कहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस है, ठीक है। अभी इतना पता है कि 25249, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। आई थिंक आपको टेक्स्ट दिख नहीं रहा होगा, आई थिंक अभी ठीक ठाक होगा। यस, सो 25249 में आई थिंक हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। um, अगर हम लोग नॉर्मल technical analysis की बात करें तो हमारा देखो ये वाला डाउन ट्रेंड जो था यहाँ पे ख़त्म हो गया, because this is the first resistance, this is the second resistance technical analysis के पर्सपेक्टिव से देखोगे। एंड यू कैन सी कि मार्केट ऊपर आया, वापस इसको टेस्ट किया एंड देन हम लोग एक सिंगल लाइन में ऊपर जा रहे हैं। uh, मुझे ये वेव, मुझे ये वाला जो अप ट्रेंड है इतना अच्छा नहीं लग रहा। अगर आप क्रिप्टो का जो भी रिकवरी मार्केट है वो देखोगे, जो फर्स्ट ट्रेंड है इतना ऊपर नहीं जाना चाहिए, जा रहा है तो इसके बहुत सारे रीजंस हैं। फर्स्ट रीज़न है कि जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जो वेल्स हैं, हम लोग जो क्रिप्टो में जिनको वेल्स बुलाते हैं, आई थिंक ये लोग सेल कर रहे हैं ये राइज में पोजीशन निकाल रहे हैं, क्योंकि मैक्रो में आपको पहले ही बोला था कि थोड़ा सा बेरिश दिख रहा है। दूसरा हो रहा होगा कि एक्सचेंजेस क्या कर रहे हैं, जो बिगिनिंग ऑफ द ईयर है तो उनका जो लिक्विडिटी का जो भी रेशियो है वो उसको स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं। एंड आप देख सकते हो कि ये मार्केट में लोग कंटिन्यूसली शॉर्ट करते जा रहे हैं, इसलिए ये रैली में फ्यूल बहुत अच्छा आ रहा है। बट यहाँ तक तो इट वॉज़ क्वाइट ईजी कि यहाँ तक तो हमारा सिग्निफिकेंट लिक्विडिटी था मार्केट में, ठीक है। सो मैं इसको यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। 21464 पे सिग्निफिकेंट लिक्विडिटी था हमारा, मार्केट ऊपर जाके आया। अगर मैं फिब के टारगेट्स की बात करूँ तो खाली अगर ये वाला वेव देखेंगे तो यू कैन सी कि हम लोग एक्सटेंडेड फिब में हैं, मतलब 2.618 ऑलरेडी टच कर चुके हैं। मुझे लगता नहीं और ऊपर जाएंगे, क्योंकि अगर मैं खाली बेसिक 1 2 3 4 5 एनालिसिस भी करता हूँ तो थर्ड वेव अगर ये होता है ओवर एक्सटेंडेड हो जाता है, फोर्थ वेव फिर फिफ्थ वेव होना चाहिए, ठीक है। ऐसे हो ही नहीं सकता कि मार्केट एक ही डायरेक्शन में चला जाए। अगर ये 1 2 3 4 5 का वेव होगा तो उसका कोई कंफर्मेशन अभी तक आया नहीं है, बहुत जल्दी आ जाएगा हमें, सो डोंट वरी। हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे we can decode it and we can move forward. जब याद रखना कि जब हम लोग नीचे आएंगे तो बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं मार्केट में, तो चलो वो सब पॉइंट्स मार्क कर देते हैं, आप मेरे साथ मार्क करना, फिर बताया नहीं है कि भैया ने बोला नहीं ये बात हमें, ठीक है। अगर हम लोग अपना पीओसी देखेंगे तो मैं आपको तीन की लेवल्स मार्क करके देता हूँ ताकि आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो कि क्रिप्टो ट्रेडिंग करना कैसे चाहिए। मैं आपको तीन लेवल्स मार्क करके देता हूँ। जो बैंक निफ्टी वाले भी हो ये वीडियो देखो एंड technical analysis समझो कि कैसे होता है। डिटेल्स में मैं नहीं बताऊंगा, जितना बेसिक मैं बता सकता हूँ वो बताऊंगा। 16787 हमारा एक की इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। उसके बाद जो हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं आप देख सकते हो, ये छोटे छोटे जो कंसोलिडेशन हो रहे हैं यहाँ पे मार्केट मूव कर सकता है अच्छा खासा। तो ये एक पॉइंट हम लोग मार्क कर देते हैं 21918 वाला, ठीक है। इसके अलावा there is no significant zones यहाँ पे अगर हम लोग uh, देखते हैं। अगर मैं बेसिक प्रीमियम और डिस्काउंट जोन की बात करूँ तो वो देख लेते हैं कहाँ पे है। तो यू कैन सी कि हमारे जो प्रीमियम और डिस्काउंट जोन है वो यहाँ पे है, जो मैं हमेशा हमारे चैनल में बात करता हूँ प्रीमियम डिस्काउंट जोन, तो उसको मार्क करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। So you can mark this 19,175 हमारा जो जोन है वहाँ पे काफ़ी अच्छा है। एंड इसके साथ हम लोग देखते हैं कि और क्या-क्या चीज़ हो सकता है। एक चीज़ आपको क्वाइट क्लियरली दिख रही होगी कि ये वाला जो जोन है यहाँ पे हमारा बहुत ही अच्छा एस आर फ्लिप हुआ है, बिकॉज यू कैन सी कि बहुत टाइम से ये हमारा रेजिस्टेंस था एंड अभी हमारा ये जो चीज़ है ये अभी सपोर्ट बन गया है, राइट। तो अगर नीचे की तरफ आएगा तो मार्केट इसको सपोर्ट बना देगा एंड uh, uh, फिर uh, उसके बेसिस पे हम लोग देखेंगे। Okay so you can see कि इतना बेसिक करके हमने डेली चार्ट में कितने पॉइंट्स Trading के लिए मार्क कर दिए। So this being the S R flip area and हमारा जो फोर्थ वेव का टारगेट है एवरीथिंग इज़ अलाइनिंग ये वाले जोन में राइट uh, जो हमारा नाइनटीन वन सेवन फाइव से लेके eighteen thousand two hundred and fifty eight तो ये हमारा वॉल जोन हो गया। यहाँ से अगर मार्केट नीचे चला जाता है तो फिर हम लोग थोड़ा बेरिश होना शुरू करेंगे। हो कैसे सकता है मार्केट ये वाले रेजिस्टेंस के नीचे वापस आएगा, ये वाले लाइन के, फिर इसको रेजिस्टेंस देके अगर इसके ऊपर रिवर्स करता है ठीक है, बट अगर मार्केट स्ट्रक्चर चेंज करके नीचे आता है तो फिर ये एक रिलीफ रैली था, इसमें ज़्यादा कुछ होगा नहीं, मतलब और one two three four five काम नहीं करेगा अगर हम लोग इस पॉइंट के नीचे आ गए तो, ठीक है। इसमें और डिटेल्स में मैं जा सकता हूँ, बट आई थिंक इतना काफ़ी होगा अभी के लिए। सो इंपॉर्टेंट लेवल्स देख लो, two five two four nine, two one four six four, one nine one seven five and sixteen seven eight seven, ठीक है। मेरा जितना मानना है मार्केट जो ऊपर गया है अभी कंटिन्यूसली, बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप हुए होंगे, स्पेशली मून बॉयज़ जो फालतू के यूट्यूब चैनल्स देखते हैं, वो लोग यहाँ पे ट्रैप होना शुरू हो गए होंगे। उनको लग रहा होगी हमारा बुल मार्केट स्टार्ट हो गया, बट होता वैसे है नहीं, आ, कुछ और होता है, बट लोगों को लगता है कि नहीं नहीं यहाँ से सब <laughs> ऊपर चला जाएगा। इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाया कॉशन करने के लिए आपको। अगर हम लोग बेसिक <clears throat> आर एस आई का एनालिसिस देखेंगे तो आप देख सकते हो R S I is very quite frequent, मतलब बहुत ऊपर के लेवल्स में इट इज़ ओवर बॉट, ठीक है। मतलब बहुत लोग यहाँ पे ओवर बॉट एरिया में, बट ये दो चीज़ें हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिक्विडेट भी हो रहे हैं लोग, तो इसलिए आर एस आई देखो इतने से छोटे से मूव में क्वाइट फास्ट ऊपर चला गया। अगर ये एक्चुअल मूव होता तो मार्केट आर एस आई हमारा धीरे धीरे जाता। डेली आर एस आई हमारा इतना ऊपर इधर था, okay, so this is around twenty eighth of October, and उसके पहले हमारा डेली आर एस आई इतना दूर जाते नहीं है, जो लास्ट हमारा पॉइंट है वो देखते हैं, लेकिन सी की ट्वेंटी एथ ऑफ अक्टूबर को मार्केट सेम सेम पैटर्न आप देखो कि यहाँ पे हायर हाई डाला प्राइस ने एंड आर एस आई ने सिग्निफिकेंटली लोअर हाई डाला and then we came crashing back, ठीक है। यहाँ से हमारा जो बेयर मार्केट है वो शुरू हो गया था, राइट। तो अभी अगर हम लोग देखेंगे so what can happen is कि हम लोग नीचे आ सकते हैं, two one two nine seven tap कर सकते हैं and two two five three two five two four nine का जो रेंज है इसको टैप करेंगे, आर एस आई तभी ऐसे जाएगा एंड देन हमारा एक शायद सिग्निफिकेंट बेरिश डाइवर्जेंस आ सकता है। अगर आप चार घंटे के टाइम फ्रेम में जाओगे तो आपको क्लियरली दिखेगा ये होता हुआ। तो शॉर्टेड टाइम फ्रेम्स में स्विंग Trading के लिए आपके पास अच्छे टारगेट्स हैं। यहाँ से Two one one nine eight तक आपके पास अच्छे टारगेट्स हैं, इक्कीस हज़ार दो सौ तक मार्केट आ सकता है। ठीक है, अगर मैं मार्केट साइफर की बात करूँ तो मार्केट साइफर का वेव भी देखो पिक आउट कर रहा है एंड यहाँ पे हमें दो सेल सिग्नल मिला है, बट अभी तक कोई ट्रिगर वेव आया नहीं है, तो फिर अटेम्प्ट लेना जायज़ नहीं होगा। पहले मार्केट साइफर इतना ऊपर कभी आया नहीं था, यहाँ पे एक बार आया था, this was twenty a first of July I think similar चीज़ें जो अभी दिख रही हैं हमें uh, वही हुआ था मार्केट में। तो लेट्स हैव ए लुक कि क्या हुआ था। यहाँ पे भी देखो मार्केट टॉप अप किया था एंड देन फिर नीचे आ गया था। ठीक है, इसको ट्रेड करने के तीन चार तरीके हैं, बट मैं आपको सबसे बेसिक चीज़ जो बताऊंगा आज, चार घंटे चार्ट में चलते हैं हम लोग। <clears throat> आप हमेशा देखना कि ये जो अपरन है हमारा, यहाँ पे देखो कभी भी हमारा जो लो लगा है ना वो टूटा नहीं है। ठीक है, यहाँ पे ये लो लगा था, ये टूटा नहीं, मार्केट टेस्ट किया, इसको ऊपर गया। इसको ट्रेड करने का बहुत ही ईजी तरीका है कि जब भी मार्केट 50% लेवल क्रॉस करे आप ऊपर जाना, क्योंकि यहाँ पे लग रहा है कि लोग more people are shorting than they are longing, तो इसीलिए मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। ठीक है, तो फर्स्ट साइंस ऑफ रिवर्सल आपको कब मिलेगा, आप अगर देखोगे ये लाइन जो पैराबोलिकली ऊपर जा रहा था अभी कंसोलिडेट हो के थोड़ा सा बेंड हो रहा है। ठीक है, तो मैं इमीडिएट सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करूँ ऐसा, तो यू कैन सी कि यहाँ से अच्छा खासा रिजेक्शन आया है एंड मार्केट एक हायर हाई देके टैप किया है। ठीक है, तो इनिशियल स्विंग फेलियर पैटर्न हमें मिल गया है। अभी हम लोग मान के नहीं चल सकते कि ये स्विंग फेलियर पैटर्न से मार्केट नीचे जाएगा, क्योंकि पता किसी को है नहीं होगा क्या, right. But what you can do is कि you can mark this zone, ये जो हमारा यहाँ पे जो हमारा लास्ट लो है उसको आप मार्क कर सकते हो। एंड इस पे ध्यान रखना, जब मार्केट इसके नीचे अगर जाता है, सॉरी, अगर मार्केट इसके नीचे जाता है तो मैं आपको दिखाता हूँ लोअर टाइम फ्रेम्स में फिर आप जाके ट्रेड ले सकते हो। ठीक है, बट फर्स्ट पॉइंट इसकी मार्केट को ये वाला लो के नीचे जाना पड़ेगा एंड यू कैन सी कि यहाँ पे हमारा लास्ट हाई भी है। ठीक है, तो अगर मार्केट ऐसे स्ट्रॉन्ग ब्रेक करता है इस लो के नीचे, फिर इसको यहाँ ये जो लाइन है यहाँ पे इसको अगर सपोर्ट मिलता है तब फिर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट जब ये रेजिस्टेंस वापस टेस्ट करे फिर नीचे जाए। ठीक है, फिर पैटर्न चेंजेस होगा, क्योंकि अभी भी हम लोग हायर हाइज और हायर लोज के पैटर्न में चल रहे हैं। अगर आप इतने टाइम से देखोगे तो यू कैन सी कि हायर हाइज हायर लोज में वो मार्क करने की ज़रूरत नहीं। I think you guys can see it quite clearly, but <clears throat> यहाँ पे देखो एक लो लगा है एंड अगर मैं uh, इस लोज को बढ़ाऊँ तो अभी तक हम लोग higher highs higher lows patterns में हैं। हाइज मार्क मैं, मैं आपके लिए मार्क कर देता हूँ। ठीक है, तो ये देखो चल रहा है। तो पहली बार मार्केट स्ट्रक्चर हमारा कब काम करेगा, जब हम लोग ऐसे ऐसे जा रहे हैं। पहली बार अगर लो तोड़ के फिर हम लोग स्ट्रक्चर ब्रेक करके नीचे जाते हैं तो फिर ये मार्केट स्ट्रक्चर हमारा चेंज होगा। ओके, उसके बाद आप डिसीजन ले सकते हो ट्रेडिंग का। जो नए लोग हैं जो क्रिप्टो ट्रेडिंग कर रहे हैं, आई थिंक कि आपको अभी ट्रेडिंग करना नहीं चाहिए जब तक मार्केट एक अच्छा खासा नोटिफिकेशन नहीं देता या आपको पता नहीं चलता क्या हो सकता है, तब तक आप ट्रेड मत करना, ठीक है। तो अगर मैं मैक्रो सप्लाई जोन की बात करूं तो पहले डेली टाइम फ्रेम में उसको मार्क कर देते हैं। जो हमारा मैक्रो सप्लाई जोन है, आप देख सकते हो मार्केट जहां से लास्ट टाइम गिरा था वहाँ तक मार्केट वापस आ चुका है। So what we can do is कि we can just go ahead and mark this zone. ये हमारा मैक्रो सप्लाई जोन हो जाता है एंड मार्केट जब भी इसको टैप करेगा ना तब फिर मार्केट थोड़ा सा रिवर्स करने की कोशिश करेगा, ठीक है। मतलब आपको करेक्शंस आने दिखेंगे। तो um, क्या हो गया, yes, so this being the macro supply zone, you can see कि ये टैप हो चुका है ऑलरेडी एंड हम लोग एक स्विंग फेलियर किए हैं, but there is no confirmation yet, ठीक है। तो अगर हम लोग लोअर चार्ट्स में चलते हैं और इसको ऐसे देखते हैं तो what you can do is कि you can wait कि जब तक ये वाला जो लो मैंने आपको मार्क करके दिया है, जब तक ये लो ब्रेक नहीं करता आप फिर ज़्यादा कुछ उंगली मत करो मार्केट में। जो हो रहा है मार्केट को करने दो उसको आराम से। एंड uh, uh, जैसे ही ये स्ट्रक्चर ब्रेक होता है फिर आप क्या कर सकते हो ना, फिर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो पाँच मिनट के चार्ट में। जब भी ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन होता है आप फिर उसमें ट्रेड ले सकते हो या पैरेलल चैनल फलाना कुछ भी कर सकते हो। इसके बहुत सारे वेज हैं ट्रेड करने के लिए, ठीक है। अभी का सबसे बेस्ट वे है जो मैंने आपको स्कैल्पिंग टेक्निक का दिया था क्रिप्टो का, जो स्ट्रैटेजी यूट्यूब पे है। जैसे ही आपका कोई भी डाइवर्जेंस आता है आप हाइज बस टारगेट करो एंड मार्केट आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। आ, वैसे क्योंकि हम लोग अभी एक रेंज में फंसे हैं तो रेंज ट्रेडिंग का वही है कि लोज पे आप हाई बुलिश डाइवर्जेंस ढूंढो एंड हाइज पे आप बेरिश डाइवर्जेंस ढूंढो, ठीक है। अगर आप एक मिनट चार्ट में जाके <laughs> इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो तो you can see कि बहुत सारे ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे आपको मिलेंगे। जो भी आपको दिख रहा होगा it is quite easy, इसमें कुछ दिमाग लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। It's just that कि आपको वो टाइम पे अवेलेबल होना चाहिए एंड आपको पेशेंटली इसको <clears throat> ट्रेड करते रहना चाहिए, ठीक है। बट it is मैं मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप एक्सपीरियंस ट्रेडर नहीं हो तो फिर पंद्रह मिनट के नीचे मत जाओ and just focus on bitcoin for now. Alts को ज़्यादा देखो मत, छेड़ो मत। ईथ का मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता के रखा था कि ईथ का जो सिक्सटीन एटी का जोन है वहाँ से गिरेगा मार्केट, ज़बरदस्त गिरने वाला है एंड वहाँ से मार्केट एग्जैक्टली गिर के आया है। एंड ईथ का uh, मैं इस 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 ये वाला दूसरा टेम्पलेट है तो इसमें होगा नहीं, बट ईथ का अगर मैं डेली देखूं तो मैं जो भी हमारे खुजली वाले ट्रेडर्स हैं <laughs> उनके भलाई के लिए अपडेट कर देता हूँ। तो हम लोग इतने दिन से ईथ का क्या देख रहे थे कि मार्केट अगर यहाँ पे कुछ पुराने ड्राइंग्स हैं मेरे, पता नहीं क्यों है, <laughs> इसको डिलीट कर देते हैं। तो ईथ का अगर देखेंगे, ये वाला जोन मैंने आपको बहुत दिन से दे रखा था 1680 वाला, एंड मार्केट वो वाला जोन टैप करके ऑलरेडी जो हमारा लास्ट आया है वहाँ तक आके लिक्विडिटी लेके जा जा चुका है। तो दिस वाज ऑलरेडी, ये तो ऑलरेडी एक दस परसेंट का ट्रेड था, तो आपका वीकली का जो ट्रेड का रेशियो था वो तो ऑलरेडी हो ही गया है, ठीक है। बट अगर Bitcoin और पंप करता है तो ईथ का मैं देखता हूँ कि ईथ आराम से यहाँ तक जा सकता है, एंड uh, uh, शायद ईथ और एक दे के जाएगा, बट मुझे ऑल्ट्स जनरली काफ़ी वीक लग रहे हैं। अगर हम ईथ का जो जो हमारा लाइन है, ट्रेंड लाइन, अगर वो ड्रॉ करते हैं, आप देख सकते हो कि ऊपर से नीचे तक वो आ रहा है। एंड जो पैरेलल चैनल हम लोग ड्रॉ करते हैं तो यू कैन सी कि ETH is already out of the channel, ठीक है। तो इसमें कोई भी पैरेलल चैनल बन नहीं रहा, ज़बरदस्ती इसको मत बनाओ एंड आपको कोई फ़ायदा होगा नहीं, ठीक है। But what you can do is कि ये वाला पैरेलल चैनल के अंदर जब मार्केट आ जाता है, या तो फिर ऐसे जाके आता है या तो फिर अभी आता है, तब फिर इसको रेजिस्टेंस बना के मार्केट नीचे जा सकता है। बट ये क्रिप्टो मार्केट है, ये थोड़ा सा वॉलेटाइल रहता है एंड uh, थोड़ा सा देख के इसको ट्रेड करना। मैं जितना बोलूँगा कि जब तक क्लैरिटी आता नहीं है आप लोग Bitcoin को स्टिक करो, क्योंकि वो थोड़ा सा ईजी होगा और इसका कोई भरोसा नहीं है। um, छोटे टाइम फ्रेम में जाके देखते हैं, चार घंटे टाइम फ्रेम में यू कैन सी कि ईथ ऑलरेडी एक हायर हाई दे के बहुत बड़ा डाइवर्जेंस चार घंटे में दे चुका है। तो this was quite an easy trade लेने के लिए एंड आई होप कि आप लोगों ने लिया होगा। बेसिक जो मैं आर एस आई का स्ट्रैटेजी आपको दिया हूँ इससे लिया होगा। Only difference between ETH and Bitcoin इसकी ईथ अपना जो लास्ट लो है वहाँ से बार बार सपोर्ट ले रहा है, Bitcoin तो अपने लो के आसपास आ भी नहीं रहा है, ठीक है। तो यू कैन सी कि one tap, two tap, three tap, already three taps हो चुका है। अगर वापस रिजेक्ट होके नीचे आता है तो फिर ये लो ब्रेक होगा, वापस हम लोग टेस्ट करेंगे एंड नीचे की तरफ आएंगे। ईथ का ये दिख रहा है मुझे, ठीक है। बट अभी देखो मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है, यू कैन सी कि there is some potential buy zones and शायद मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है। वो डिपेंड करेगा यूएस मार्केट के ऊपर। हम लोग जिस दिन वीकली एनालिसिस करेंगे उस दिन मैं आपके लिए ग्लोबल कवर कर लूँगा, but don't worry, we are back on track and हम लोग इवेंचुअली इन सबको धीरे धीरे कवर करेंगे। एंड आपके लिए वीकली मैं तीन वीडियोस डालूंगा क्रिप्टो का, क्योंकि अभी वापस टाइम आ गया है, the horse is back on, ठीक है। तो आई होप कि आपको वैल्यू एडिशन आया होगा। और एक चीज़ आपको दिखाना चाहता था मैं, ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, but what you can see here quite clearly इसकी मैं uh, दिखाता हूँ आपको। uh, ये जो डेट था यहाँ पे, ये देखो एक हाई लगा है, ये फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है एंड अभी भी एक हाई लगा है, ठीक है। तो अगर हम लोग आके ये देखेंगे तो this is around fourteen of August, यहाँ पे ये टॉप किया था around six of November and हम लोग वापस अभी हैं, ठीक है। तो अगर मैं Bitcoin के चार्ट में जाता हूँ एंड देखता हूँ कि क्या है भाई ये, तो मैं आपको बेसिक स्पॉट चार्ट में ही ये दिखा देता हूँ, या फिर हम लोग परपेचुअल चार्ट पे चलते हैं। सो डेट्स आपको याद रह गए, सिक्स्थ ऑफ नवंबर का डेट आपको होपफुली याद रह गया होगा। तो हम लोग देखते हैं कि सिक्स्थ ऑफ नवंबर को क्या हुआ था। So yes, sixth of November को हम लोग यहाँ पे कहीं पे थे एंड यू कैन सी कि हम लोग ड्रॉप किए हैं। एंड फिर देखते हैं कि फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को हम लोग कहाँ पे थे। तो if we go back you can see कि फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को हम लोग यहाँ पे थे एंड देन वी ड्रॉप्ड। ठीक है, तो ये एक वे है, तरीका है crypto fear and greed index gauge करने का। एंड यू कैन सी कि अभी जो uh, दिखा रहा है न्यूट्रल दिखा रहा है, बट ये uh, ठीक नहीं है, but you can use it, beginners can use it. Alternative dot me website है, मैं पहले ही बहुत बार आपको ये वेबसाइट दिखा चुका हूँ, शायद आप लोग uh, इन वो नहीं दिए होगे। एंड मेरे को कमेंट सेक्शन में वीडियो लाइक करना पहली बात, सेकंड बात है कि कमेंट सेक्शन में बताना कि मैंने जो प्लान किया है शेड्यूल का, इसके अलावा आपको कुछ चाहिए या फिर हम लोग यही फोकस करें। मंडे को वीकली, हफ्ते में एक दिन मैं आपको ट्रेडिंग प्लान दूंगा पंद्रह दिन के टाइम फ्रेम, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, एंड एक दिन हम लोग न्यूज़ और वो सब कर सकते हैं। सैटरडे संडे जैसे हम लोग स्ट्रीम करते हैं वैसे करेंगे, ठीक है। तो मेरे को बताना कमेंट में क्या हो सकता है क्या नहीं। एंड uh, चलो मिलते हैं फिर वापस वीकली एनालिसिस के वीडियो के साथ। Till then happy Republic Day by the way, and take care everyone, and good night, bye bye.